For my all lovely viewers and all lovely subscribers, welcome again to my channel जिन्दिकी जरम स्कुराना आज का ये प्यारा मगर छोटा सा वीडियो मैं सेयर करने जा रही हूँ अपने उन फ्रेंड्स के साथ खास कर जिनके पास खुली जगह का बहुत अभाव है साथ छोटी से बेलकनी हो उनके पास फ्लैट्स में रहते हो या फिर घनी आवादी वाले चेतर में रहते हो तो उनके लिए खुली जगह बहुत मुश्किल से थोड़ी सी होती है जहां थोड़ी हलकी धूप आती हो और ऐसे फ्रेंट्स मेरे बागवानी का भी सौक रखते हैं तो फ्रेंट्स मेरा ये थीम अपने बेलकनी में क्रियेट करें या फिर अपने छोटे से एरिया में आप क्रियेट करें आप देखे लोग आपकी वावाही करते ठकेंगे नहीं फ्रेंस धीम के साथ ordinary plants को सामिल करिए और बना लीजिए अपना creation जो की आपका अपना खुद का बनाया हुआ होगा थोड़ी से जगा थोड़ी से simple plants लेकिन beautiful looking रहे मेरे फ्रेंस मैंने शामिल किये हैं बहुत साध्रेंस से plant एक छोटा सा rose plant बेबी टियर्स रियो और विंका और ये कोलियस थोड़ा से पोर्चुली का और थोड़ा सा purple heart ये सारे plants को मैंने मिला करके ये छोटा सा थीम तयार किया है और मैंने चुना है सूरिय मंदिर को जो की कोनात का बड़ा ही special मंदिर है तो इसका एक छोटा सा एक decorative piece मेरे पास था मैंने उसे ही choose किया है यहां एक temple का लुक दिया है और इस जगह को बड़ा ही पवित्र और होली बना दिया है तो फ्रेंट्स आप भी इस तरह के जो पुराने कुछ statue या फिर कुछ इस तरह के piece हो आपके पास तो आप उन्हें सजावट के लिए use करें और इस तरह का एक theme क्रियेट करें तो यह देखिए मैंने छोटी-छोटी से यह बनाई हैं उनके दोनों तरफ stones रखे हैं और उसके बाद tiles से यह मैंने base बनाया है उसके उपर मैंने दो steps डाल करके फिर उसके उपर म दोनों तरफ मैंने छोटे-छोटे पत्थरों को डाल कर rocky look देने का प्रयास किया है उसके बाद फिर दो छोटे steps डाल कर मैंने उपर temple को रखा है और यह एक बहुत कोफशूरत बड़ा ही पवित्र बड़ा ही सांती में एक environment को create कर रहा है जो कि बड़ा ही कोफशूरत लग साथ ही आपने देखा कि मैंने कितनी simple plants को use किया है तो यह देखे टेंपल इतना प्यारा सा यह piece तो इस तरह के decorative piece हम सभी के घर में बहुत सारे रहते हैं तो उनका use कीजिए आप उनसे आप एक theme बनाएं और उसके बाद उसे छोटे-छोटे ordinary planters को लेकर और उसमें ordinary plants से लग दे दीजिए यकीन मानगे आपके वो ordinary plants, ordinary planters दोनों ही इस तरीके से सजाने के बाद खास लगने लगते हैं बड़ा ही beautiful लगने लगते हैं तो यह सारे चीजे आपके घर में आप आसानी से बना सकते हैं छोटे-छोटे pots चुन सकते हैं उन्हें creativity के साथ आप बहुत सारे तरह तरह के plants को यूज़ कर ये खुबसूरत सा theme create कर सकते हैं तो आज का ये वीडियो मेरे उन friends के लिए जिनके पास बहुत ही कम जगह है लेकिन वो बागवानी का सौख रखते हैं और इस तरह का कुछ खास theme को सामिल कर वो अपने बागवानी को एक खास लुक दे सकते हैं और बहुत सारे plants को सामिल कर अपने बागवानी के शौख को पूरा कर सकते हैं तो friends आज का ये वीडियो आपके लिए कितना useful रहा आपको कितना अच्छा लगा खास कर जिनके पास कम जगह है वो मुझे जरूर बताए और friends subscribe करें bell button को दबाना बिलकुल न भूले like करें हो सक लाफ उठा सके तो friends तक के लिए bye मिलता है अगले वीडियो में